Dushyant Chautala हमारे साथ कनेक्ट हो गए, हरियाणा के उप मुख्यमंत्री हैं और उनकी जो पार्टी है जेजेपी, उसके चुनाव घोषणा पत्र में यह वादा भी किया गया था, जो ये माना जा रहा है कि उसी वादे को पूरा करते हुए 75% आरक्षण स्थानीय लोगों को नौकरी में देने का प्रस्ताव और कानून सरकार ने रखा। Dushyant Chautala, आपका स्वागत है। लोग सवाल उठा रहे हैं कि एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वो एक देश एक संविधान, एक देश एक कानून, एक देश एक चुनाव की वकालत करते हैं और दूसरी तरफ आप उनके गठबंधन पार्टनर होते हुए अपने राज्य की सीमाओं को बंद करना चाहते हैं बाहर से आने वाले टैलेंट के लिए।
धन्यवाद रोहित। रोहित जी, पहले तो मैं आपका धन्यवाद करूँगा कि इस टॉपिक पर जहाँ बड़ी मिसकम्युनिकेशन, मिस इंटरप्रिटेशन हो रही है, उस पर आज आपने डिबेट रखी। और जहाँ आप बात कर रहे थे कि प्रधानमंत्री कहते हैं, मुझे लगता है जो लोग ये बात कर रहे हैं उनने देखा होगा कि आज से सैंतीस साल पहले महाराष्ट्र में लैंग्वेज के ऊपर एक ऐसा ही एक्ट लाया गया। आंध्र प्रदेश हो, उसके बाद गुजरात ने भी अपने प्रदेश में 80 परसेंट लोकल एम्प्लॉयमेंट के ऊपर कानून लाया। आज के दिन जो सेमी स्किल्ड, अनस्किल्ड जॉब्स हैं, जिसकी मंथली आय पचास हजार से नीचे है, आज उसके अंदर अगर लोकल एम्प्लॉयमेंट करी जाती है तो आपका कॉस्ट ऑफ लिविंग बचता है, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन बचता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के अंदर कहीं ना कहीं कंपनियों को बेटर क्वालिटी एम्प्लॉयमेंट लोकली मिलती है। और इसके ऊपर जब ये एक्ट हमने इनैक्ट करने की बात करी थी, आठ दौर की चर्चा इंडस्ट्री की अलग-अलग एसोसिएशन की, जितनी इंडस्ट्री की फेडरेशन है, हमने बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज के साथ भी चर्चा करने के बाद ये पचास हजार रुपए दस प्रतिशत जिले के ऊपर रिजर्वेशन कंपनी को पावर देने की बात, और कोई स्पेसिफिक स्किल सेट हो जो हमारे प्रदेश में उपलब्ध नहीं हो सकता, उसमें एग्जेम्पशन देने की बात करी गई। मैं एक उदाहरण आपके माध्यम से तमाम लोगों को देना चाहूँगा कि आज हरियाणा प्रदेश में हजारों ईंट के भट्टे हैं, मगर ईंट के भट्टे पर काम करने वाली लेबर हरियाणा की नहीं है। आज वो बंगाल से, उड़ीसा से, झारखंड से, छत्तीसगढ़ से, बिहार से, ईस्टर्न यूपी से छह महीने के कॉन्ट्रैक्ट पर आती है और उस लेबर को छह महीने के ऊपर ये लॉ बार नहीं करता, हमें एग्जेम्पशन देनी पड़ेगी। मगर मुझे उन लोगों से पूछना है कि अगर लोकल ड्राइवर होगा, लोकल सिक्योरिटी गार्ड होगा, लोकल पीएन होगा, लोकल आईटीआई करा हुआ वेल्डर होगा, प्लम्बर होगा, इलेक्ट्रिशियन होगा, तो क्या प्रदेश के अंदर इंडस्ट्री के लिए फायदेमंद नहीं होगा कि उसको कॉस्ट ऑफ लिविंग का खर्चा नहीं देना पड़ेगा, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा नहीं देना पड़ेगा, ट्रैवल अलाउंस नहीं देना पड़ेगा? इन तमाम चीजों पर विचार करके प्रदेश में हमने हमारे प्रदेश के युवाओं के लिए लोकल रेजिडेंट्स के लिए, उसके लिए हमने डोमिसाइल का भी पंद्रह साल से पांच साल तक सीमा को कम करने का काम किया और इसीलिए किया है कि ज्यादा लोग जो हमारे प्रदेश में रहते हैं उनके हाथ में रोजगार मिले।
तो चौटाला जी, अगर आपने डोमिसाइल को पंद्रह साल से पांच साल करने की बात कर ली तो इसका मतलब तो यह हुआ ना कि यह कानून केवल दिखाने का है, सिर्फ बताने का है। और अगर उद्योग धंधों के लिए वाकई इतना फायदेमंद है तो सीआईआई इसका विरोध क्यों कर रहा है? वो तो सबसे बड़ी उद्योग बॉडी है, वो कह रही है इस पर पुनर्विचार कीजिए, ये ठीक नहीं कर रहे आप इस समय पर।
मैं तो मैं तो सीआईआई के साथियों से बोलना चाहूंगा कि गुजरात जैसी इंडस्ट्रियलिस्ट स्टेट ने हमारे से पहले ये कानून लागू किया, कि हरियाणा जब ऐसी चीज लागू करता है तभी उनके दिक्कत आती है। हमने तो उन्हीं के ही मेंबर से गुड़गांव के अंदर बैठक करके चर्चा करके ये अमेंडमेंट्स करने का काम किया था। मारुति के जो आज चेयरमैन है भार्गव जी, वो स्वयं उस मीटिंग में जुड़े हुए थे। एस्कॉर्ट्स के चेयरमैन नंदा जी, वो उस मीटिंग में जुड़े हुए थे। हमने तो बड़ी बड़ी एमएनसी जितनी हरियाणा में बेस्ड है, एक दौर की नहीं तीन दौर की, उनसे भी चर्चा करी है और उसके बाद ही जाके प्रदेश में इस कानून को लॉ की फॉर्म में हम लाने का काम कर रहे
चौटाला जी, आपने आंध्र प्रदेश का भी उदाहरण दिया, मामला कोर्ट में गया तो आंध्र प्रदेश में मामला ठंडे बस्ते में चला गया। और जानकार ये कहते हैं कि इस मामले को हरियाणा के भी अगर अदालत में चैलेंज किया जाएगा तो संविधान के धारा 19 और धारा 16 उनके तहत जो किसी भी व्यक्ति को देश के किसी भी राज्य में जाकर काम करने, रहने की छूट देता है और समानता का अधिकार देता है, ये उसके सामने स्टैंड नहीं करेगा।
हैं। रोहित जी, मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशनली करेक्ट करना चाहूंगा। आप कहते हो संविधान की धारा 16 के तहत रिस्ट्रिक्ट करता है। अगर आप खोलेंगे संविधान की कॉपी अपने मोबाइल पे तो स्पष्ट शब्दों में लिखा है जॉब फॉर द स्टेट, सरकारी नौकरी के लिए आप किसी तरह के डोमिसाइल पर, प्लेस ऑफ बर्थ पर इस तरह की रिस्ट्रिक्शन नहीं कर सकते। प्राइवेट जॉब्स अगर प्रदेश में बनते हैं तो बिल्कुल रिस्ट्रिक्शन लगाई लगाई जा सकती है। और महाराष्ट्र इस देश का पहला प्रदेश था जिसने मराठी स्पीकिंग के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाई थी और आज जो हमारे सपोर्ट स्टाफ से नीचे का जॉब है 80% रिजर्वेशन आज से सैंतीस साल पहले करने का काम किया था।
तो आप चाहते हैं जैसे महाराष्ट्र में उत्तर भारतीय पिटे, हरियाणा में भी ऐसा हो कि बिहार यूपी वालों के साथ मारा पीटी हो? महाराष्ट्र में तो पूरी राजनीति उस पर बदली ना सर।
मैं तो बिल्कुल नहीं चाहता हम स्किल कर कर अपने बच्चों को। रोहित जी, मैं आपको इतना बोल सकता हूं कि किसी की नौकरी छीनने का काम ये एक्ट नहीं करता। ये एक्ट में स्पष्ट लिखा हुआ है कि जिस दिन प्रदेश के अंदर नई नौकरी निकलेगी उस दिन से प्रदेश में ये लॉ इनएक्ट होता है। बहुत लोग इसकी मिस इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं। आप अपने पास अगर कॉपी नहीं है तो मैं स्वयं आपको भिजवाऊंगा, उसको जरूर पढ़ने का काम कीजिए कि इसके अंदर हमने इंडस्ट्री को अगर कोई लोकल एम्प्लॉयमेंट देता है 50% से ज्यादा, अड़तालीस हजार रुपया पर लोकल कैंडिडेट स्टेट शेयर से इंसेंटिव देने की भी बात करी है। कोई और प्रदेश ऐसा इंसेंटिव देता है लोकल एम्प्लॉयमेंट के लिए?